हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Exam Zest में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं UPSI के फर्स्ट फेज़ के आपके पीटी के फिजिकल के रनिंग के जो हैं admit card जारी हो चुके हैं। अगर आपने अभी तक चेक नहीं किया तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डायरेक्ट लिंक है, वहां से जाकर अपना admit card डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जो dv/pst के लिए कैंडिडेट गए थे फर्स्ट फेज़ के अंदर, उसमें कितने पास हुए हैं और कितने फेल हुए हैं, और रनिंग के लिए आपको क्या गलती नहीं करनी है, और रनिंग के लिए आपकी क्या डेट रहेगी, क्या आपका टाइम रहेगा और क्या आपकी रिपोर्टिंग टाइम रहेगी, हम इसमें सब चीज़ों पर बात करने वाले हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। सबसे पहले तो मैं जो मैंने कहा था कि चार तारीख को आपका फिजिकल नहीं होगा, चार मई को, उस बात पर आता हूँ। तो चार मई को आपका फिजिकल नहीं है, पाँच मई से आपके फिजिकल स्टार्ट है और पाँच मई के लिए अभी तीन तारीख को आपका admit card आया है और तीन तारीख से आपका लगभग एक दिन बीच में है। चार त-, पाँच तारीख को सुबह साढ़े चार बजे से आपको रिपोर्टिंग है आपकी पीएसी पर, जो भी आपकी पीएसी लगती होंगी वहाँ पर आपकी रिपोर्टिंग होगी। और जो पहला बैच आपका भगाया जाएगा रनिंग के लिए वो पाँच से सात सुबह और पाँच से सात ही शाम को, ये मॉर्निंग में आपका है और ये इवनिंग में आपको रनिंग के लिए भगाया जाएगा। तो मुझे जो न्यूज़ मिली थी वो जो मेरे साथी UPSI के अंदर कार्यरत हैं, उन्होंने बताया था कि जो चार तारीख वाला नोटिस है वो डिपार्टमेंटल कैंडिडेट के लिए ही था, और वो वाकई में चार तारीख वाला नोटिस जो है वो डिपार्टमेंटल कैंडिडेट के लिए ही था। पाँच तारीख से आपके जो हैं पीटी स्टार्ट हो चुके हैं। अब इसके अंदर ये भी देखा जा सकता है कि जिन्होंने फि-, जिनका dv/pst first phase में हुआ उनको नुकसान हुआ है। नुकसान किस तरीके से हुआ है, क्योंकि जिसका आठ मई अठारह मई को फिजिकल है उसको तो बीस दिन के लगभग आपको ट्रेनिंग की प्रैक्टिस के लिए मिल जाएंगे, लेकिन जिन भी कैंडिडेटों का अगर अट्ठाईस अप्रैल को हुआ है dv/pst और पाँच तारीख को उनका पीटी आ गया तो उनको तो टाइम ज़्यादा मिल नहीं पाया। लेकिन जिन भी कैंडिडेटों का सिलेक्शन हुआ है उनको पहले से ही प्रैक्टिस करनी थी और जिन भी कैंडिडेटों का सिलेक्शन अब आगे हो रहा है, dv/pst हो रहा है, उनको भी अपनी तैयारी रखनी चाहिए, क्योंकि डिपार्टमेंटल डिपार्टमेंट जो होता है वो इस तरह के एक्सक्यूज़ नहीं सुनता कि आपने प्रैक्टिस नहीं की। हाँ, लेकिन इस भर्ती में इक्वलिटी जो बोलते हैं कि समानता जो होती है वो नहीं हुई है, क्योंकि जो सेकंड फेज़ वाले हैं उनको आप ज़्यादा टाइम दे रहे हो और जो फर्स्ट फेज़ वाले हैं उनको आप बिल्कुल भी टाइम नहीं दे रहे हो फिजिकल के लिए। तो ये बहुत बड़ी इस भर्ती की खामी कहूँगा मैं, क्योंकि जितनी भी भर्तियाँ पहले हुई हैं या सेंट्रल लेवल पर होती आई हैं उनमें पहले सभी का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, उसके बाद सभी का फिर एक साथ पीटी होता है। ये फर्स्ट फेज़ वालों का पीटी आज हो रहा है, फिर सेकंड फेज़ वालों का पीटी कल हो रहा है, ये ऐसा नहीं होता। तो इसके अंदर ज़रूर कुछ ना कुछ बात हो रही है कि इस भर्ती के अंदर ये इतनी जल्दबाजी कर रहे हैं कि हर दिन कुछ ना कुछ अपडेट आपके सामने लेकर आ रहे हैं। तो आप अगर इसमें क्वालिफाई हैं तो आप अपने डॉक्यूमेंट, फिजिकली फिटनेस और आपका रनिंग, ये सब आप करते रहिए। फर्स्ट फेज़ वाले जो हैं उनके लिए तो अब शायद रनिंग के लिए टाइम नहीं बचा, वो तो सिर्फ अपना रेस्ट करें और रेस्ट के बाद अपना उसी दिन आप अपनी रनिंग को मारें। अब आप रेस्ट पे रहिए, कभी आप रोज़ जाते रहें और फिजिकल से एक दिन पहले भी आप अपनी रनिंग की प्रैक्टिस करने जाएं, तो ऐसा बिल्कुल मत करिएगा। अब दो से तीन दिन आप अपने बॉडी को रेस्ट दीजिए, जिससे कि जिस दिन आपका फिजिकल हो वो आपका जो बॉडी है उसको हंड्रेड परसेंट परफॉर्म कर सके। और admit card अगर आपने डाउनलोड नहीं करें तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप वहां से डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। अगर मैं नोटिस की बात करता हूं तो आप नोटिस एक बार देख लीजिए कि कितने कैंडिडेट पास हुए हैं और कितने कैंडिडेट फेल हुए हैं। ये नोटिस है, ये नोटिस हम देख सकते हैं। इसके अंदर जो नोटिस है ये भर्ती बोर्ड की तरफ से आज ही आया है। इसके अंदर लिखा हुआ है कि आपकी जो फिजिकल होगा वो पाँच पाँच से सात पाँच को होगा, ये इन्होंने बता दिया है। और मैं आपको इसके अंदर ये बता दूंगा कितने कैंडिडेट जो हैं वो पास हुए हैं। तो इसके अंदर मैं आपको दिखा देता हूँ, मैंने डाउनलोड किया हुआ है, ये आप देख सकते हैं। ये जो हैं आपके कैंडिडेट, ये एक सौ चौवन पेज हैं। एक सौ चौवन पेज में हम डायरेक्ट नीचे चलते हैं। एक सौ चौवन पेज में जो हैं आपके, ये आप देख सकते हैं सात हज़ार छः सौ बहत्तर कैंडिडेट जो हैं पास हुए हैं और आठ हज़ार तीन सौ पच्चीस कैंडिडेट की लिस्ट आई थी। तो लगभग छः सौ प्लस कैंडिडेट आपके जो हैं dv में डिस्क्वालीफाइड हो चुके हैं।
छः सौ प्लस कैंडिडेट, क्योंकि जो थी वो आठ हज़ार तीन सौ पच्चीस की लिस्ट आई थी, जो पहली लिस्ट थी। अब 2nd list में देखते हैं कि कितने कैंडिडेट जो हैं रहते हैं और कितने कैंडिडेट पास होते हैं। जल्दी फिजिकल कराने का इनका ये भी मोटिव हो सकता है कि जितने कैंडिडेट अगर मान लीजिए फिजिकल में पीटी में रह जाते हैं तो ये 2nd list के बारे में भी सोच सकते हैं, जो कि अभी मुश्किल है, पर हो भी सकता है क्योंकि गर्मी को देखते हुए, फिटनेस को देखते हुए या बहुत सारी चीज़ें हैं, पास भी कर सकते हैं कैंडिडेट, क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा है इसके लिए, अट्ठाईस मिनट या सोलह मिनट कम समय नहीं होता, तो पास भी हो सकता है, 2nd list आ भी सकती है, नहीं भी आ सकती। अगर आएगी तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।